हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगा आपको पाउडर RumenFS के बारे में। ये RumenFS Powder आपके पशु में क्या काम करता है, कौन सी डिजीज में आपको ये RumenFS Powder आप अपने पशु को देना चाहिए, बड़े पशु में इसकी कितनी डोज होती है, छोटे पशु में इसकी कितनी डोज देनी चाहिए, कितने दिन आप अपने पशु को लगातार ये दे सकते हैं और ये क्या-क्या काम करता है, यानी RumenFS Powder के बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा। यदि वीडियो लंबी भी हो तो आप वीडियो को स्किप करके ना देखना, वीडियो को पूरी देखना। यदि जो आप मेरे चैनल पर जो नए आए हैं तो पहले आप मेरे चैनल को Subscribe जरूर कर लें, जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबा लें, साथ में आप बेल आइकन को भी दबाएं और उसमें जो ऑल वाला ऑप्शन आता है उसको दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। देखो, RumenFS Powder के अंतर्गत सबसे तो पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि इसके अंदर मिले हुए क्या होते हैं। RumenFS Powder में vitamins, minerals, yeast, probiotic and rumen stable multi enzyme supplements होते हैं, जो क्या करते हैं कि आपके पशु में किसी भी प्रकार की यदि मेटाबॉलिक डिजीज है उसमें आपके पशु में काम करते हैं। यदि किस प्रकार के यदि आपके पशु में सिम्टम्स यदि आपको देखने को मिले तो आप ये RumenFS Powder उपयोग में ले सकते हैं। यदि आपका पशु जैसे सुस्त बैठा है, खाना पीना कम कर रहा है और क्या है कि पशु निढाल सा बैठा रहता है, और कई बार क्या है कि पशु की जो रूमन की गति है, जो पेट की गति है वो सामान्य से कम या अनुपस्थित होती है, यानी चल नहीं रही है, तो उस स्थिति में आप ये जो ये मेटा जो ये RumenFS Powder है ये उपयोग में लिया जाता है। अब रूमन की गति कैसे नापी जाती है उसके बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल से वीडियो बनी हुई है कि रूमन की गति कैसे देखी जाती है, आपको पता लगाया जाता है, वो भी आप मेरी वीडियो जाकर के देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप जिस प्रकार से यदि आप अपने पशु कुछ इस प्रकार का डायरिया हो गया है, दस्त हो गया है और उसमें आप सल्फा ड्रग्स तो सल्फा डिमिडिन बोलस आप अपने पशु को दे रहे हैं, यदि उसकी मात्रा यदि आप अपने पशु को ज़्यादा दे देते हैं तो भी आपका पशु कहेगी खाना पीना कम कर देता है, तो उस कंडीशन में भी आप कहेगी जो RumenFS Powder है वो आप अपने पशु को दे, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। रही बात ये जो सबसे ज़्यादा प्रभाव डालता है, यदि आपके पशु की जो पीएच चेंज होगी हो चुकी है, यानी पीएच जो सामान्य पशु की जो पीएच होती है वो 6.2 से लेकर के 6.8 के बीच में होती है, यदि उसे आपके पशु की पीएच नीचे चली जाए या थोड़ी ऊंची चली जाए तो उससे दोनों पीएच में यदि पीएच का नीचा और ऊंचा के को यह बैलेंस करता है। सबसे ज़्यादा मेन काम इसका आपके पशु की जो पीएच है उसको स्टेबलाइजेशन करता है। कौन? RumenFS Powder. यदि आपके पशुओं में कार्बन डाइऑक्साइड की यानी CO2 की मात्रा बढ़ जाए, यानी आफरा आ जाए, यानी आपके पशु में जो एसिडिटी की शिकायत है उसके अंदर भी आप जो ये RumenFS Powder है ये आप अपने पशु को दे सकते हैं। यदि आप अपने पशु को जैसे कार्बोहाइड्रेट युक्त जो खाना है वो यदि आप अपने पशु को दे देते हैं, जिस प्रकार के कुछ इस प्रकार का है कि आप अपने पशु को जैसे गेहूं का दलिया दे दिया या कुछ जो प्रोग्राम होते हैं उसके अंदर जो बची हुई मिठाई यदि आपका पशु खा लेता है या आपका पशु जैसे गेहूं की पूड़ी या खिचड़ी या कुछ इस प्रकार का दलिया खा जाता है, उसकी वजह से भी यदि आपके पशु की जो रूमन की पीएच है वो गड़बड़ा जाती है तो उस स्थिति में भी आपको ये RumenFSPowder आप उपयोग में लें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। कहने का मतलब है कि यदि आपका पशु खाना पीना व जुगाली बंद कर देता है और कभी-कभी क्या है कि आपके पशु में जिस प्रकार से आफरे की शिकायत रहती है और आपके पशु में डायरिया हो जाता है यानी दस्त हो जाते हैं, कई बार आपके पशु में दस्त रुकते हैं, कई बार आपके पशु में हो जाते हैं, तो उस स्थिति में आप अपने पशुओं को जो ये RumenFSPowder है ये आप अपने पशु को देना चाहिए। अब इसकी कितनी डोज देनी चाहिए वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि इसकी कितनी डोज आप अपने पशु को देनी चाहिए। यदि आपका पशु जो गोबर है वह सूखे मींगने के रूप में कठोर करता है या जो म्यूकस से ढका हुआ रहता है, उस प्रकार का यदि आपके पशु में यदि गोबर करता है तो उस स्थिति में भी आपको जो ये पाउडर है RumenFS आप अपने पशु को दे सकते हैं। या आपके पशु में यदि खाना पीना कम कर दिया है तो जो दुधारू पशु हैं उनकी दूध की मात्रा कम हो जाती है, यानी खाना पीना या जुगाली प्रॉपर मात्रा में नहीं कर पाते हैं, तो उस स्थिति में आप अपने पशुओं को जो ये RumenFSPowder है ये आप अपने पशुओं को दें। देखो कहने का मतलब है कि ये पाउडर जो करता है ये Ruminal Acidosis है उसमें काम बेटर करता है और यदि आपके पशु की जो पीएच है उसको बैलेंस करता है। यदि आपके पशु में अपचन पाचन नहीं हो रहा है, यानी पाचन यदि जो भी पशु कुछ खाता है उसका पाचन आपके पशु में प्रॉपर मात्रा में नहीं हो रहा है, जिससे क्या है कि अपचन की है आपके पशु में शिकायत, तो उस स्थिति में भी आप जो ये RumenFSPowder है ये आप अपने पशु को दे सकते हैं। और जितनी प्रकार की मेटाबॉलिक डिजीज होती है, पेट से संबंधित किसी भी प्रकार की डिजीज है, तो उस स्थिति में आप अपने पशु को RumenFSPowder दें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और बहुत से ऐसे जो पशुपालक हैं वो शिकायत करते हैं कि हमारा पशु कुछ खा नहीं रहा है या हमारा पशु हरा चारा खा रहा है, सूखा चारा नहीं खा रहा है, या सूखा चारा खा रहा है हरा चारा नहीं खा रहा है, तो उस स्थिति में भी आप ये जो RumenFSPowder है ये आप अपने पशु को दे सकते हैं। अब इसकी कितनी डोज देनी चाहिए? डोज ये है कि आप अपने पशु को, जैसे बड़े पशु हैं, लार्ज एनिमल्स हैं जिनका बॉडी वेट 300 केजी से ऊपर है, तो उससे आप 100 ग्राम सुबह यानी 100 ग्राम पर डे के हिसाब से दे सकते हैं। जिनकी शिकायत ज़्यादा है यानी जिनका पेट की गति बिल्कुल भी बंद है, तो उन्हें आप 100 ग्राम सुबह और 100 ग्राम शाम को लगातार आप अपने पशु को 3 दिन दे सकते हैं। यदि आपका पशु थोड़ा खाना पीना कम कर रहा है तो उसे आप 100 ग्राम पर डे के हिसाब से लगातार 3 से 5 दिन आप जो RumenFSPowder आप अपने पशु को दे सकते हैं। और देना किस में है ये, या आप अपने पशु को जिस प्रकार से आप 100 ग्राम पाउडर लेना है, इसको पानी में अच्छी तरह से घोल लेना है और इसको ओरेली आप अपने पशु को देना है। मुख के द्वारा दे सकते हैं, नाल के द्वारा दे सकते हैं, तो आप अपने पशु को खिलाएं।
तो आपके पशु को बेटर रिजल्ट मिलेगा। जैसे छोटे यदि भेड़ बकरियों में यदि आप इसे देना चाहते हैं तो आप इसे 20 से 30 ग्राम ओरेली पानी में घोल करके आप अपने पशु को दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आप अपने पशु को देखने को मिलेगा। ये तो है इनकी डोज। रही बात, आप ये तीन से पाँच दिन आप अपने पशु को दे सकते हैं और वैसे महीने में आप अपने पशु को यदि आप जिन पशु की अपचन की शक्ति है, जिनमें एसिडिटी की शिकायत है, गैस रहती है, अफारा बना रहता है या आपके पशु में, तो उस स्थिति में आप उन पशुओं को आप महीने में कम से कम तीन बार, यदि सामान्य है, बीमार भी नहीं है, तो महीने में आप तीन दिन लगातार जो ये RumenFSPowder आप अपने पशु को देते रहें, ताकि आपके पशु की जो रूमन की पीएच है या रूमन की गति है वो अच्छी तरह से चलती रहेगी और आपका पशु बीमार भी नहीं होगा और मेटाबॉलिक डिजीज में भी नहीं आएगा। कहने का मतलब है कि किसी भी प्रकार की simple indigestion, anorexia, ketosis, acidosis, इन डिजीज से क्या है कि आप अपने पशु को किस बचा सकते हैं इस पाउडर से। ये क्या करता है कि आपके पशु की जो रूमन की गति वो करता है, उसके अंतर्गत live yeast भी आता है, जो सेक्रोमाइसिस जिस बताया था मैंने इसके बारे में कि ये सेक्रोमाइसिस क्या करता है, वो आपके पशु की भूख बढ़ाता है। जिन पशु को भूख नहीं लगती है वो भी इसके अंतर्गत पाया जाता है live yeast, ताकि आपके पशु की जो रूमन की गति है वो प्रॉपर चले। अब बहुत से ऐसे कमेंट्स भी करते हैं कि सर आप बार बार रिपीट क्यों करते हैं, लेकिन कई ऐसे वर्ड्स होते हैं जिन्हें किसी के साथ मिला करके वो लगता है कि आपको बार बार, अब इस वीडियो में आपको बार बार लगा होगा कि Rumen pH, Rumen pH, लेकिन वो हर में आपको बताया गया है। यही मेरी विधि है कि मैं आपको अच्छी तरह से और डिटेल से बताऊं। यदि आपको मेरी वीडियो यदि अच्छी लगी है RumenFS के बारे में, तो मैं नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर भी करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे ही लाता रहूँगा। रही बात ये प्रेगनेंसी सेफ है, यदि आप प्रेग्नेंट है तो भी दे सकते हैं, नॉन प्रेग्नेंट है तो भी आप अपने पशुओं को दें। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।